हेलो, एक बार बता दीजिए आवाज़ आ रही क्लियर? सभी को गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हो आप सभी? अच्छा, बढ़िया, ठीक है। चलिए आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अपना नेक्स्ट चैप्टर। जल्दी से जब तक मैं स्टार्ट कर रहा हूँ इस चैप्टर के ज़रा राइटर के नेम भेज दीजिए आप। अनुज गुड मॉर्निंग, सबका एक बार मैं बोल देता हूँ कौन कौन है। गुड मॉर्निंग भाई सबको। अंशुमान गुड मॉर्निंग सबको भाई, गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को, है ना। चलिए आज के चैप्टर में हम बात करेंगे एक, एक बच्ची की जो अपने पिता से थोड़ा डरती है, ठीक है ना। आमतौर पे ऐसा होता है कि जब हम लोग छोटे होते हैं अपने पेरेंट्स से डरा करते हैं। आज पूरी चैप्टर इसी के बारे में है, धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे, लेकिन मैं स्टार्ट कर रहा हूँ उससे पहले आप कमेंट बॉक्स में मेरे, मुझे कमेंट कर दीजिए इस चैप्टर के राइटर कौन है, कौन है। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं वेट कर रहा हूँ आपका, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर पढ़ने से पहले डू यू फील, चलिए स्टार्ट करें। Do you feel you know your parents better now than when you were much younger? Perhaps you now understand the reason for some of their actions that used to upset you earlier. ध्यान से सुनिए, आपको क्या लगता है ना, कई बार हमें भी लगता है जब हम लोग छोटे हुआ करते थे हमको लगता था कि जब पेरेंट्स हमें डांटते रहते थे, ठीक है ना, डांटने के बाद हमको क्या लगता था, यार वो तो गलत डांट रहे थे, मैं ही सही था या फिर सही थी, दोनों काम हो सकते हैं। लेकिन एक्चुअली में अगर हम देखें ना तो बाद में पता चलता है, ठीक है ना, इसका आभास बाद में होता है, बाद में फीलिंग आती है कि नहीं हमारे पेरेंट्स ही एग्जैक्टली सही थे, हम ही गलत थे। यही बताया गया है बिफोर यू रीड, आप जरा फील करिए। ये पूछा ना डू यू फील नो। चलिए अब दूसरा पॉइंट क्या कहता है, this story about a little girl whose feeling for her father change from fear to understanding will probably find an echo, echo in every home. ध्यान सुनिएगा, अब ये जो चैप्टर है ना, ये चैप्टर किस बारे में बता रहा है? ये चैप्टर एक लिटिल गर्ल के बारे में है। ये ध्यान सुनिएगा, एक लिटिल गर्ल के बारे में जिसकी फीलिंग बता रही है, ठीक है ना, जिसकी फीलिंग ऐसी थी जो अपने पिता से, अपने पेरेंट्स से डरने वाली फीलिंग थी, है ना। कई बार क्या होता है, बच्चे डर, डरा करते हैं अपने पेरेंट्स से, कुछ भी बताने में हिचक करते हैं, या फिर आमतौर पे क्या करते हैं, हाँ अंशुमान भाई क्या ही, चलिए देखिए अब वही बताया गया कैसे उनकी फियर अंडरस्टैंडिंग में चेंज हो जाती, कैसे उनकी फियर, इस लिटिल गर्ल का फियर बाद में अंडरस्टैंडिंग में चेंज हो जाती, ये समझ में आएगा इस चैप्टर में पूरा, ठीक है ना। हमें दो चीज़ें जानने हैं।
ठीक है, चलिए अभी दिखाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। पहले जो चीज़ें आपको पढ़ने है इसमें। रुद्राक्षी राय हेलो हेलो, आप थोड़ा सा लेट जुड़े हो, चार मिनट आई थिंक, है ना। चलिए दो चीज़ें पढ़ने हैं हमको, जानने हैं। हाँ मॉर्निंग। चलिए नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। हमको दो चीज़ पढ़ना, आप जान गए ना, कैसे किसी की फीलिंग, कैसे फियर वाली फीलिंग बाद में अंडरस्टैंडिंग में चेंज हो जाती है, उसको पढ़ना। देन इसको आगे चलते हैं, एकदम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। पहला पैराग्राफ क्या कहता है, ध्यान सुनिएगा। To the little girl he was a figure to be feared and avoided. Every morning before going to work he came into her room and gave her a casual kiss. ध्यान सुनिएगा, अब ये लिटिल गर्ल के जो पिताजी होते हैं हमेशा ऑफिस जाते हैं, हर रोज़ ऑफिस जाया करते हैं, ठीक है ना। ऑफिस जाने से पहले उसके पास आते हैं, ठीक है ना, और उसे कैजुअल किस देते हैं। कैजुअल किस मतलब ये कैजुअल किस इसलिए देते हैं कि उससे उनकी प्यार दिखता है, ठीक है ना, छोटे बच्चे और उनके पेरेंट्स में। लेकिन देखिए अभी क्या है ना, धीरे धीरे इसका फियर है, अभी अपने पिताजी से इसका क्या है, फियर, एक प्रकार से डरती है। बाद में यही डर कैसे अंडरस्टैंडिंग में चेंज होगी, यही पूरा चैप्टर दिया हुआ है, ठीक है ना। इसको आपको भी समझना है, ठीक है ना, और आपको भी अपने लाइफ में इस तरह रूल फॉलो करने हैं। चलिए आगे चलते हैं। Goodbye father and oh there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing farther fainter and fainter down the long road. अब ध्यान सुनिएगा, हाँ सुनिए ध्यान से। अभी क्या होता है ना, जब उसके पिताजी ऑफिस जाया करते हैं तो उस उनके जो बाइक्स कैरेज होते हैं ना, कैरेज में कुछ भी हो सकता है, वो कैरेज कुछ ही दूर पे जाता है ना, उसका नॉइज़ सुनते ही क्या उसे खुशी महसूस होती है। यहाँ लिखा हुआ देख लीजिए, was a glad sense of relief, हल्का सा एक खुशी महसूस देता है। ऐसा होता भी जनरली जब छोटे होते बच्चे ना अपने पिताजी को जाते देखते हैं तो क्या कहता है ना, जिससे डर लगता है उनको, चाहे वो कोई भी हो सकता है, उनके चाचा भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, ठीक है ना। तो थोड़ी दूर पे जाएंगे ना तो उनको खुशी महसूस होगा, आप घर पे गए, आप जितनी भी शैतानी हम ही लोग करेंगे, ठीक है ना। ऐसा ऐसा इससे लग रहा है, लिटिल गर्ल को भी लग रहा है, ठीक है ना, सेम फीलिंग। अब ध्यान सुनिएगा आगे। In the evening when he came home she stood near the staircase staircase and heard the loud voice in the hall. अब देखिए जब वो शाम को घर आते हैं, जाहिर सी बात है ऑफिस गए हैं तो जाहिर सी बात आएंगे घर वापस, ऐसा है कि नहीं कि वो वहीं लौटे लौटे ही नहीं ऑफिस। हाँ कभी कभी हो सकता है एक्सीडेंट केस में, बाकी ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। वो आएंगे वापस, वापस आए। अब देखना जो लिटिल गर्ल है वो स्टेयर केस के पास, मतलब सीढ़ी के पास मुंह लटका उटका के खड़ी है थोड़ी बहुत।
ठीक है ना। अब देखिएगा, और उनके लाउड वॉइस को सुन रही है। अब देखिए पिताजी जब होते हैं ना, जो भी ऑफिस से काम करके आया था आता है तो थोड़ा गरमाया हुआ होता है। गरमाने के सेंस में मतलब कि बहुत गुस्से में रहता है, ये लाओ वो लाओ। आप भी फील किए होगे, कोई हार्ड वर्क करके या फिर कोई इरिटेट हो जाता है एकदम से। जाहिर सी बात है ये, ये समझना चाहिए, इस लिटिल गर्ल को भी समझना चाहिए, उसके पेरेंट्स को भी समझना चाहिए, जो उसके फादर हैं, दोनों को समझना चाहिए कि नहीं यार ये छोटी बच्ची है, या फिर ऐसा हो नहीं करना चाहिए डांट के, या फिर लाउड वॉइस नहीं करना चाहिए। और उसे भी समझना चाहिए अब पिताजी आ रहे हैं इतना काम से थके होके हैं, ठीक है ना, तो इरिटेट होना उनका लाजमी है। कुछ इस प्रकार से समझना है। हाँ प्रांसी, गुड मॉर्निंग, हेलो। आगे देखते हैं। <coughs> हाँ, अब bring my tea into the drawing room. अब क्या बोलते हैं गुस्से में, क्या बोलते हैं, मेरा टी लाइए, मेरे होम के पास पहुंचाना है, ठीक है ना, ड्राइंग रूम में, ड्राइंग रूम के अंदर ले आओ टी। अब जाहिर सी बात है किससे बोलेंगे, जाहिर सी बात है अपने वाइफ से बोलेंगे ये बात। Hasn't the paper come yet, क्या अभी तक कोई न्यूज़पेपर, पेपर की बात कर रहे हैं तो न्यूज़पेपर की बात हो रही है, अभी तक पेपर नहीं आया क्या, गुस्से में बोल रहे हैं, अभी तक पेपर नहीं आया क्या। अब देखिए आगे, mother go and see if you paper is out there and bring me my slippers. और देखिए मदर क्या बोल रही है, उनको चप्पल लाने के लिए बोला जाए। ऐसे मतलब ध्यान सुनिए, कुछ ये है, आप ध्यान सुनिएगा। गुस्से में कोई ऑफिस से आ रहा होता, बस वो बोलता है चाय लाओ, न्यूज़पेपर लाओ, ये लाओ वो लाओ, फटाफट बोलता है ना गुस्से में एकदम, जूता उता निकालते उकालते बैठते मान आते मान गुस्सा हो जाता है, ठीक है ना। वो जाहिर सी बात है दिन भर का थका भरा आदमी होता है, ऐसा होना लाजमी है, ठीक है ना। ये ह्यूमन नेचर है। आप भी जाओगे कहीं से, अभी तो आपको फील नहीं होता क्योंकि आप कोई, आपको कोई वर्क ही नहीं करना होता, और वर्क ही नहीं करना होगा तो कोई फीलिंग ही नहीं आएगी, ठीक है ना, गुस्से उस्से की, और समझ भी नहीं आएगा पेरेंट्स की क्या उनकी फीलिंग होगी जब वो घर से वापस आएंगे, ठीक है ना। आप धीरे धीरे इसको समझोगे जैसे जैसे बड़े होते जाओगे एक एज के बाद, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं, थोड़ा देखते हैं कहानी में और क्या है। आखिर इस लिटिल गर्ल का नाम क्या है, केजिया नाम है, ठीक है ना, केजिया। ध्यान से सुनिएगा। Mother would call to her, if you are good girl you can come down and take off father's boots. अब देखिए जो, हाँ ठीक, अब देखिए जो केजिया की, सॉरी, जो फादर होते हैं, फादर उसकी वाइफ, उनकी वाइफ क्या बोलती हैं अपने लिटिल गर्ल से, लिटिल गर्ल का नाम क्या नाम है, केजिया, जाओ और चप्पल अपने पिताजी के बूट्स को क्या करो, उतारना है, ठीक है ना। अब देखिए अगर तुम अच्छे लड़की हो तो जाओ और अपने पिता की, अ, शूज़ को उतारो, यही लिखा है take off the father's boots. Slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall and push open the drawing room door. अब देखिए कई बार होता है ना, आप कोई काम करना नहीं चाहते हो लेकिन वो पेरेंट्स के डर के कारण कर जाते हो। धीरे धीरे वो जैसे सीढ़ी पर से आ रही होती है, आना भी चाहती नहीं भी आना चाहती, ड्राइंग रूम में जाना नहीं चाहती, वो भयंकर रूप देख के गुस्सा वाला अपने पिताजी का, ठीक है ना।
लेकिन वो चली जाती है, अननोइंगली पहुंच भी जाती है जाने अनजाने में, मतलब ऐसा मना ही नहीं कर सकती, कुछ इस प्रकार से समझिए। आप लोग भी कई बार ऐसे किए होंगे, नहीं मना कर सकते, नहीं मना कर सकते। ज़रा कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए कौन कौन नहीं मना कर सकता, ठीक है ना। जाहिर सी बात है, मना नहीं कर, मना कर दोगे जाओगे कहाँ, कहीं नहीं रह जाओगे। By that time he had his speci spectacles on and looked at her over them in a way that was a terrifying to the little girl. और जब उसे देखते हैं लिटिल गर्ल को, एकदम भयानक भयानक शक्ल दिखता है, ठीक है ना, गुस्से वाली। प्रियांशी शुक्ला क्या करें सर, यूट्यूब पर भी चल रही है क्लास? हाँ यूट्यूब पे भी चल रही है, यूट्यूब पे, ऐप पर, दोनों पे चल रहा है। चलिए, रुद्राक्षी बोल रही मैं, मैं अच्छा आपको लगता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। Well Kezia, hurry up and pull off these boots and take and take them outside. Have you have have you been a good girl today? अब देखना, अब वो आती है बूट्स वूट्स उतारती, ठीक है ना, जाहिर सी बात है ऐसा ही नॉर्मल काम होगा। अब उसके बाद क्या कहती, उसके पिताजी क्या पूछते हैं, have you been a good girl today. इसका मतलब ध्यान सुनिएगा, यहाँ पास जो पूछे कि आज तो, इसका मतलब ध्यान समझिए, इस कहने का सेंस समझिए। कहने का सेंस ये है कि तुमने कोई अच्छे गर्ल, सॉरी, कोई अच्छा काम, कोई बुरा काम तो नहीं किया, मतलब अच्छे गर्ल हो ना, अच्छे तरह रहे हो ना पूरा आज दिन भर में। कई बार होते हैं ना पेरेंट्स चले जाते हैं तो उनको अंदाज़ा रहता है थोड़ा बहुत, तो इधर उधर शैतानी करेंगे तो आके पूछा करते हैं। अब वो भी पूछ रहे हैं छोटी गर्ल से, अब छोटी गर्ल से क्या ही जी जवाब दे हो सकता है करिए वो, इसीलिए इंतजार कर रही थी कैरेज को जाने के लिए कि चले जाइए कैरेज। अब देखिए डरते डरते क्या बोलती है, आई डोंट, देखिए डरते डरते बोला जा रहा है, I don't don't know father, इस प्रकार से। ओके नहीं, अब देखिए आगे देखते हैं थोड़ा सा, आप समझते रहिएगा कहानी, एंडिंग इसका ज़बरदस्त है, ठीक है ना। छोटा सा कहानी है, छोटा सा चैप्टर है, बट आपको बहुत कुछ सिखाएगा, ठीक है ना। वन शॉट रिवीजन में आप बहुत कुछ कर सकते हो, ठीक है। अब आगे देखते हैं, you don't know if you stutter like that mother will have to take you to the doctor. <laughs> देखना अब क्या हुआ, अब वो ऐसे लड़खड़ाते हुए बोलते ना, यू did, ऐसे बच्चे बोला करते हैं जब छोटे बच्चे होते हैं ना, डरते हुए, क्योंकि उनके अंदर फियर होती है। अब इसको भी अपने पिताजी से एकदम फियर वाला सेंस है, मतलब डर रही है।
ठीक है ना। डर, डर के कारण उसका आवाज़ डी डी ऐसे लड़खड़ाते हुए निकल रहे हैं, ठीक है। She never stuttered with other people and had quite given it up, but only with father, because then she was trying so hard to say the word properly. What's the matter? What are you looking so raised about? Mother, I wish you taught this child not to appear on the brink of suicide. Here, Kezia, carry me teacup back to the table carefully. अब ध्यान सुनिएगा, अब वो क्या कहते हैं, जो फादर होते हैं और लिटिल गर्ल के मदर्स क्या कहते हैं, आप इसको केजिया को सिखाइए कि कभी ये सुसाइड ना कर ले, ठीक है ना। सुसाइड ऐसा मतलब हो सकता है कर ले, क्योंकि उस प्रकार से लड़खड़ा के जो बोल रही है ना, उसका वो डर दिखा रहा है कि फैमिली वालों से परेशान ना हो जाए, अब परेशान होके क्या करना है, सुसाइड ना कर ले, इस वजह से। रुद्राक्षी आप क-, कौन से प्रांत से? अच्छा दो दो प्रांत से है क्या? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आप लोग आपस में बात कर रहे हो, कहानी पढ़े हो, इस वजह से आई थिंक मज़ा ले रहे हो, कोई बात नहीं। अब आगे देखते हैं। He was so big, his hands and his neck, especially his mouth when he yawned, thinking about this, um, about him alone was like thinking about a giant. अब देखिए, अब वो जब जमाही लिया करते हैं ना, जैसे नींद के कारण आता है ना, थके भरे हुए आए हुए हैं, तो जो जमाही लेते हैं तो उसको लिटिल गर्ल को क्या लगता है, उनके पिताजी का जो चेहरा ना बहुत बड़ा बड़ा दिखता है, लगता है राक्षस ही है, जायंट की तरह कंपेयर किया करते हैं। ये देखिए जायंट। अच्छा, अरे भाई आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने ही अपने में बिजी हो, बिजी रहो। चलिए अच्छा, एक सेकंड के लिए रोक दीजिए, मॉर्निंग के समय है, आ, इधर देखिए और सुनिए। सर यूट्यूब पर कौन सी क्लास है? यूट्यूब पर कौन सी, नाइन्थ क्लास की है आई थिंक, नाइन्थ क्लास की है, है ना। आगे देखते हैं। On Sun-, on Sunday afternoon, grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. अब ध्यान सुनिएगा, अब जो लिटिल गर्ल होती है ना, अब संडे के दिन सब खाली होते, उनकी मदर भी खाली होती हैं और उसके फादर भी।
ठीक है ना। ज-, आमतौर पे भी क्या होता है, संडे के दिन सब बंद होती हैं, छुट्टियां होती हैं तो बंद होती हैं। अब वो उसको बात करने का मन कर रहा है अपने फा-, फादर एंड मदर से, ठीक है ना। तो अब क्या होता है, बात कर पाती है कि नहीं, ध्यान से देखिएगा गया। But the little girl always found mother reading and father stretch. लेकिन हर संडे को वो देखती है कि जो उसकी मदर है ना, पढ़ने में व्यस्तता है उसकी, एक दिन भाई छुट्टी मिलती है, उस दिन बात करना चाहिए। आपको भी मैं थोड़ी मॉर्निंग में एक बात बता दूं, इस मॉर्निंग में एक सीख लेके जाइए, पेरेंट्स से अपना डायरेक्ट कांटेक्ट बिठाने का काम करिए, मतलब कि अपने एक फ्रेंड की तरह रहिए, ठीक है ना। ये उनसे दूर मत भागिए, जितना दूर भागेंगे इससे क्या होगा ना, आपको भी दिक्कत आएगी, आपके पेरेंट्स, आपके पेरेंट्स तो समय नहीं मिलता होगा कईयों के पास, वो कहते होंगे हाँ भाई मेरे पास समय नहीं, लेकिन हाँ आप उनसे, आप छोटे हो ना, आप पढ़ रहे हो, आप ऐसा चैप्टर सीख रहे हो ना, तो आप जब सीख रहे हो तो केवल पढ़ाई एक किताबी कीड़ा नहीं बनना है, आपको क्या काम करना है, अपने, अपने पेरेंट्स से डायरेक्ट कांटेक्ट बिठाइए ना, एक प्रैक्टिकल भी करके देखना है, केवल किताबी कीड़ा नहीं। ओके, अब आगे ध्यान देखिएगा। Found mother reading and father stretched out on the sofa, और जो फा-, फादर है वो फैले हुए हैं सोफे पे, मतलब कि सो रहे हैं सोफे पे पड़े हुए। संडे के मॉर्निंग वो छः दिन जितने भी हैं ना, उतने दिन में बहुत थके हुए थे, तो सो रहे हैं, जाहिर सी बात है। His hand handkerchief on his face, his feet on one of the waste cushions, sleeping soundly and snoring. अब ध्यान से देखिएगा, वो इस प्रकार से सो रहे हैं, हैंकी अपने मुंह पे रख के, ठीक है ना, सोफे पड़े हुए हैं एक साइड। ये होता थकाई उनको एहसास दिला रहा है आई थिंक। यहाँ तक बातें आपको समझ में आई तो ज़रा मुझे बता दीजिए, बता दीजिए एक बात। आगे चलते हैं, ये देख लीजिए, the little girl always found mother reading and father stretch out on the sofa. ये देखिए, ये सो रहे हैं हैंकी उनकी डाल के, ये पढ़ रहे हैं बुक, ये है लिटिल गर्ल। समझ में आया सर? ये स्टोरी मस्त है रुद्राक्षी, हाँ मस्त है, बात तो सही है। आपसे मैच खा रहा है क्या? चलिए देख लीजिए ना दोनों लोगों को, आगे देखते हैं। रुद्राक्षी हाँ मैच खा रहा है, ठीक है तब तो। She sat on a stool, gravely watched him until he woke and stretched and asked the time, then looked at her. Don't stare so, Kezia, you look like a little brown owl. अब ध्यान सुनिएगा, आप प्रांशी आप क्या कह रहे हो? हाँ सच में ऑसम स्टोरी है, सबसे मैच हो रहा है। हाँ प्रांशी आपसे मैच हो रहा है, आपसे भी मैच हो रहा है, हाँ लग रहा है सबसे मैच हो रहा है। चलिए आगे देखते हैं।
देखिए अब क्या होता है, she sat on a stool. अब देखिए क्या होता है, अब वो एक, एक प्रकार से इस बगल में खड़ी रही रहती है, ठीक है ना। उसके बाद उसके फादर की नींद खुलती है, जाहिर सी बात है अपनी नींद पूरी करने के बाद सो उठेंगे ना, सोएँगे तो नहीं छः महीने तक, है ना। अब देखिए क्या होता है, अब उसके फादर क्या कहते हैं, डोंट स्टेयर सो केजिया। केजिया उन्हें देखती रहती है, एक टक लगातार देखती रहती है। तो उसके जो पिताजी है ना, क्या कहते हैं, मुझे घूरो मत केजिया। अच्छा क्यों, you look like a little brown owl. और तुम कैसे दिख रहे हो, लिटिल ब्राउन आउल की तरह दिख रही हो, मत इस तरह घूरो, ओके। अब देखिए, one day when she was kept indoors with a cold, her grandmother told her that father's birthday was next week. एक दिन उनकी ग्रैंडमदर, ग्रैंडमदर मतलब समझ रहे हो ना, जरा मुझे बता दीजिए जब तक मैं आगे बता रहा हूँ, मुझे ये ओके सर ना घूरूँगी, रुद्राक्षी का रहे, ठीक है ठीक है, अंशुम अंशुमान दा, दादी माँ, ठीक है ठीक, समझ गया, सबको पता है। हाँ तो ग्रैंडमदर बताती हैं अगले वीक में आपके पिताजी का क्या है, बर्थडे है। अब बर्थडे में देखिए क्या क्या कांड होगा, ठीक है ना। अब बर्थडे में क्या कांड करने वाली लिटिल गर्ल, ध्यान से देखिएगा। अब और सजेस्ट भी क्या करती है, she should make him a pin cushion for a gift out of a beautiful piece of yellow silk. अब देखिए एक तकिया टाइप का पिन क्यूशन बनाने के लिए वो सजेस्ट करती हैं कि इस प्रकार का कुछ गिफ्ट बना के अपने पिताजी को दे दो, ठीक है ना। हो सकता है सोफे पर ऐसे सो रहे होंगे खाली लकड़ी पीस वजह से, पिन क्यूशन टाइप का, ठीक है ना। आप देखिएगा ध्यान से, आगे देखते हैं थोड़ा कहानी, आगे थोड़ा सा स्टोरी में बढ़ते हैं। अब देखिए, laboriously with double cotton the little girl stitch their sides, but what to fill it with. अब देखिए उसके पास एक वो था, अब उसको पता चल गया आइडिया अपने फादर को क्या देना गिफ्ट में, लेकिन अभी भी उसके अंदर एक खलबली से मची थी। वो खलबली क्या थी कि उसके अंदर किया जाना, पिन क्यूशन जो था ना, पिन क्यूशन कुछ इस बॉक्स टाइप का था, उसके अंदर क्या डाला जाए, ठीक है ना। हल्का सॉफ्ट सॉफ्ट टाइप का होता है, हो सकता है वो तकिया ही हो, लेकिन इसमें बताया नहीं है अच्छे से क्लियर करके, ठीक है ना। अब देखिए क्या होता है, but what to fill it with laboriously का मतलब ये दिया हुआ है, okay. That was the question, question ये है उसमें भरा क्या जाए, है ना। आगे देखते हैं थोड़ा स्टोरी में। The grandmother was out in the garden and the and she wandered into mother's bedroom to look for scraps. अब देखिए स्क्रैप्स में से एक मिनट के लिए देख लीजिए क्या होता है। ये pieces of cloth on paper etc that are not needed, ठीक है ना। ऐसा कोई पीसेस ऑफ क्लॉथ जो जरूरत नहीं होती।
ठीक है ना। आगे देखिए थोड़ा सा, अब क्या होता है, जो लिटिल गर्ल होती है, सब लोग गार्डन में होते हैं, तो लिटिल गर्ल ऐसे घूमते घूमते जाते हैं, ढूंढते ढूंढते, हम लोग सोच, हम लोग भी, हम लोग के साथ भी ऐसा ही होता है, जब हम लोग को कुछ मिलता नहीं ना, आ, समझ नहीं आता क्या करना, तो हम लोग भी ऐसे सोचते सोचते चले जाते हैं और पता नहीं कहाँ पहुँच जाए। ये भी पहुँचते पहुँचते कहाँ पहुँच गए, अपने मदर के रूम में पहुँच गए। मदर के रूम में पहुँचने के बाद देखिए क्या होता है, यहाँ लिखा ना, she wandered into mother's bedroom, she wanders wandered into mother's room. अब ध्यान से देखिएगा आगे, हाँ, on the bed table she discovered a, she discovered a great many sheets of fine paper, gathered them up, tore them into a tiny pieces and stuffed her case, then sewed up with the fourth side. अब ध्यान सुनिएगा, अब क्या करती है, ऐसे घूमते घूमते अपने मदर के रूम में पहुंचती है, वहाँ कुछ फाइन पीसेस पाती है, कुछ छोटे छोटे टुकड़े उसमें डालने के लिए उसे मिल गया होगा अच्छा आइडिया, ठीक है ना। अब सोचती है हाँ ये डालने लायक ठीक है, अब क्या करती है उस क्वेश्चन में डाल भी देती है, ठीक है ना। That night there was a hue, अब ध्यान सुनिएगा आगे, एक रात, एक रात क्या होता है, there was a hue and cry, इसका मतलब क्या होता है, शोरगुल, इसका मतलब क्या होता है, शोरगुल होता है, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिए आगे क्या होता है। एक रात क्या होता है, घर में बहुत हल्ला उल्ला हो रहा होता, शायद समझ में आ रहा है स्टोरी, हल्ला उल्ला क्यों हो रहा होगा, थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा, जो पहली बार पढ़ रहे होंगे उन्हें लग रहा होगा, ठीक है ना। वेंडर्ड मीन्स प्रांशी कह रहे हैं, इसका मतलब होता है घूमना, ठीक है ना, मतलब घूमते घूमते पहुंच जाना। वैसे घुमक्कड़ होता है इसका मतलब, लेकिन हाँ इसका मतलब घूमना ही होता है। हाँ स्टोरी समझ में आ रहा है ना। अब आगे क्या होने वाला है, वही जो टुकड़ा फाइन पीसेस पाई थी अपने पिताजी को गिफ्ट देने के लिए, उसके अंदर भरने के लिए, ठीक है ना, शायद वही ना भर दी हो। देखते हैं आगे क्या होता है कहानी में। आगे देखिए, father's great speech for the port authority had been lost. अब पिताजी, उसके पिताजी का क्या क्या खो जाता है, ध्यान सुनिएगा। पोर्ट अथॉरिटी एक कोई का, कागज होता है, इंपॉर्टेंट कागज, ठीक है ना, वो खो गया होता है, इस वजह से हल्ला वल्ला होता है घर में। अब आगे क्या होता है, rooms were search, servants question, finally mother came into Kezia's room. अब देखिए पूरा घर छाना गया और किससे पूछा गया, जो सर्वेंट्स थे वहाँ के, उनसे पूछा गया, क्वेश्चन किया गया कहाँ गया भाई ये सब इंपॉर्टेंट कागज, किसी ने जवाब नहीं दिया, रूम में मिला नहीं, ठीक है ना, किसी को कुछ पता नहीं था। तो आगे देखिए क्या होता है, Kezia I suppose you didn't. अब देखिए अब उसकी मदर केजिया के पास आती है, केजिया के रूम में फाइनली। उसके बाद क्या होता है, Kezia I suppose you didn't see some papers on a table in your room. वो ऐसा आशा करती थी कि केजिया ने कोई पेपर नहीं देखा होगा, लेकिन अब देखिए क्या होता है, Oh yes she said, I tore them up for my surprise. अब ध्यान सुनिए, अब क्या कहती है, नहीं मैंने देखा है और उसे फाड़ वोड़ के डाल भी दिया, ऐसा अपने मदर से बोलती है। अब इसकी मदर क्या करती है, पिटवाती है या फिर बचाती हैं, जरा देखते हैं। आप लोग की मदर क्या करेंगे जरा बताइए, आप बता दीजिए भाई। रुद्राक्षी आपके मार डालेंगी? अच्छा मदर मार डालेंगी? नहीं ऐसा नहीं है, ठीक, हाँ अच्छा अच्छा ठीक है, ऐसा काम ही कर रहे हो, मार मारने वाला तो मार तो खाएगी, ये भी तो ऐसा ही कर रही है ना। अब ध्यान सुनना, अब आगे क्या कहते हैं, what what screamed mother, come straight down to the dining room this instant. अब तुरंत बोलती है डाइनिंग रूम में आओ चलो। अब उसके जायंट से मिलाने जा रही है, जायंट मीन समझ रहे हैं, अब राक्षस जैसे लग रहा था ना उससे मिलाने जा रही है लिटिल गर्ल को, जिसको राक्षस जैसे फील हो रहा था, मतलब समझ जा रहा ना, अब उसके फादर से मिलाने जा रही थी। चलो आ जाओ ड्राइंग रूम में। अब देखिए आज सिक्स पॉइंट क्या कहता है आपका, सिक्स पैराग्राफ देखते हैं थोड़ा सा। And she was dragged down to where father was pacing to and fro, hands behind his back. Well, he said sharply. Mother explained. He stopped and stared at the child. Did you do that? No, no, no. अब ध्यान सुनिएगा, अब क्या होती है, उसके मदर उसको घसीटते हुए ड्रैग करते हुए ले जाते हैं। जब कोई लोग होते ना पकड़ के ले जाते, चलो आओ चलो चलो चलो, मतलब वो वाला घसीट के नहीं, एकदम लेटा के, वो ऐसे पकड़ के ले जाते ना खींच खाच के, वो वाला। वो अपने ड्राइंग रूम में उसे लेकर आती है और बोलती इसने किया, इसने, ये थी छोटी बच्ची, यही लिटिल गर्ल है, ठीक है ना, बहुत शैतानी है, वही कर रही है, क्या कर रही है, उसने ही पूरे जो आपके कागज़ थे ना स्पीच वाले, उसी को फाड़ के आपके क्वेश्चन में डाल दिया, ठीक है ना। अब ध्यान सुनिएगा, मदर एक्सप्लेन, मदर ने पूरी तरह बताया जब ये सब। अब ध्यान सुनिएगा, अब जब वो पूछें डिड यू डू दैट, अब वो क्या कहती है, अब जानती है मैं ही किया हूँ, लेकिन आप लोग को भी होता ना, कई बार किए होते हो तो हड़बड़ाहट में क्या बोलते हैं, बचने के लिए थोड़ा सा no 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 no, she whispered, धीरे धीरे बोलती है, धीरे धीरे आप लोग भी बोलते हैं जब आपकी कोई गलती होती है, आपको पता होता है ना, इस, इस वजह से लगता है। हाँ आपको भी होता ना, जरा बता दीजिए। सर हाथ पकड़े हुए, हाँ वही, मतलब सबके सब गलती किए हो का। जी सर, जी सर, सबका कमेंट आ रहा, मतलब सबके सब ऐसा किए हो, ऐसा समय आया है जब आपको झूठ बोलना पड़ा हुआ है ना। हाँ तो बोलिए झूठ, अच्छा तो है ना, थोड़ा बहुत तो बोलना चाहिए यार, कोई हरिश्चंद्र नहीं है यार। जहाँ आपका फ़ायदा है बोल दिया करिए। फ़ायदा इन द सेंस, हाँ फ़ायदा जैसे आपको पढ़ाई करना है तब झूठ बोल दीजिए कि कुछ भी हो सकता है। जहाँ आपका फ़ायदा मतलब वो वाला फ़ायदा नहीं कि किसी का नुकसान हो रहा हो तब अपना फ़ायदा देखना। चलिए आगे देखते हैं। Mother go up to her room and fetch down the damn thing. See that the child's put to bed this instant. अब ध्यान सुनिए, उसे मदर क्या बोलते हैं, डैम थिंग। डैम थिंग मतलब वो कई बार गुस्से में होते हैं इसलिए बोलते हैं व्हाट डैम, डैम, इस वजह से बोला जाता है। आगे देखते हैं सातवां पॉइंट। सातवां पॉइंट क्या कहता है समझिएगा आप लोग, ठीक है ना। आई थिंक स्टोरी आपको यहाँ तक समझ में आई होगी। एक बार मुझे क्लियर कर दीजिए कि आपको स्टोरी यहाँ तक समझ में आ रही है और थोड़ा सा मज़ा भी आ रहा है। जितनी बार भी पढ़ेंगे उतनी बार मज़ा आएगा, ठीक है ना। क्लियर है रुद्राक्षी, आपको आ रही समझ में? ठीक है। कई लोग तो मॉर्निंग, कितने लोग बिस्तर में हैं सुबह सुबह, जरा मुझे ये बताइए। रुद्राक्षी हाँ सर एक डाउट, जरा पूछिए आप, डाउट पूछिए। कई लोग हैं, प्रांसी हैं। रुद्राक्षी पूछ रहे हैं सर आपका गांव। हाँ मैंने बोला है ना, पूछ लेना। हाँ पूछ सकते हो भाई, गांव पूछ सकते हो, है ना आपके पास, वहाँ पूछिए। चलिए समझ रहे हो। आगे देखते हैं थोड़ा सा, अब आगे ध्यान से देखते हैं। सातवां पॉइंट देखते हैं। सातवां पॉइंट क्या कहता है? Thank you. Crying too much to explain, she lay in the shadow. ठीक है, ठीक है। कौन कौन है भाई जरा बताइए। आगे देखते हैं जरा।
कहाँ तक पहुँच, हाँ सातवां पॉइंट ध्यान से देखिएगा आप लोग। अरे नहीं भी हो तब भी बोल दो मैं, ठीक है ना, चलिए आज बता देंगे। Crying too much to explain, she lay in the shadowed room watching the evening light make a sad little pattern on the floor. Then father came into the room with a ruler in his hand. अब देखिए, अब लिटिल गर्ल ने गलती किया था, अब गलती करने के बाद उसके जो फादर है ना वो स्टिक लेकर आते हैं, रूलर। रूलर मीन्स क्या होता है, एक छड़ी लेकर आते हैं, उससे शायद उसकी पिटाई होने वाली है, ठीक है ना। I am going to beat you for this, he said. अब देखिए क्या कहते हैं, मैं तुमने आज जो गलती किया ना इसको, इसके लिए मैं आज पीटने जा रहा हूँ तुम्हें। हाँ हाँ पीटिए, मैं इंतजार कर रही हूँ या फिर कर रहा हूँ, पीटिए। ओ no, she screamed hiding under the bed cloth. और बोली नहीं नहीं, ओ नो। अब वो क्या करती है, अपने आप को हाइड, हाइड कर लेती है एक कंबल उठा के, ठीक है ना, बेड क्लॉथ्स को। ही पुल्ड देम असाइड, और उसके फादर क्या करते हैं, उसको फिर खींच के साइड कर देते हैं। सर प्रयागराज का स्टेशन बहुत अच्छा, हाँ प्रयागराज का स्टेशन अच्छा है, बात तो सही है। एक सॉन्ग है टाइगर श्रॉफ का, टाइगर श्रॉफ मुझे पसंद नहीं है, कोई एक्ट्रेस नहीं पसंद है ना एक्टर पसंद है मुझे, क्योंकि मैं हॉलीवुड मूवी देखता हूँ इस वजह से शायद। गुड मॉर्निंग संतोष, आप यहाँ भी हो क्या? अच्छा अच्छा नो, ठीक है ठीक है ठीक है, अरे कोई बात नहीं रुद्राक्षी। सं-, संतोष क्या लिख रहे हो आप? बिन बुलाए मेहमान, बात तो सही है, आप नाइन्थ क्लास में भी आ गए हो, आई थिंक आप टेंथ में हो ना, जहाँ तक मैं क्लियर हूँ, जरा बता दीजिए एक बार। हाँ दस के भैया, हाँ रुद्राक्षी कह रहे दस के भैया लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, सही बात है। अरे वो मेरे गांव से बिलोंग करता है, ठीक है ना, जस्ट मेरे बगल से ही, तो क्यों ना हो, शायद मेरी इसकी पहचान अच्छी बन गई है। क्या संतोष, सब सो रहे हैं तो हम, हम ही फायदा उठाने क्लास के। <laughs> हाँ सही कह रहे हो, सब सो रहे हैं आप ही उठा लो। चलिए थोड़ा आगे देखते हैं। अब क्या हुआ, उसके फादर को हटा दिए साइड करके, ठीक है ना, कंबल को। उसके बाद क्या होता है, ध्यान सुनिएगा। You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you, but it was for your birthday. अब ध्यान से सुनिएगा, कई हम लोग को बहुत अच्छी सीख है यहाँ पास, ध्यान सुनिएगा, हम लोग को एक अच्छी सीख क्या है, जब आपकी गलती होती है ना आपको अपने पेरेंट्स की हर बातें मान लेनी चाहिए, ठीक है ना। ये तो ये हुआ। दूसरी सीख देखिए यहाँ क्या दे रहे हैं, ध्यान सुनिए। जब आपकी कोई चीज़ है ही नहीं, कोई वस्तु आपकी नहीं है, कोई थिंग्स नहीं है, तो आप उससे अगर बिलोंग नहीं कर रहे हो ना, तो आपको उसे टच नहीं करना चाहिए। किसी और का हो सकता है ना, इंपॉर्टेंट चीज़ें हो सकता है, तो आपको उसे नहीं छूना चाहिए। वही यहाँ चीज़ सिखाने, सिखा रहे हैं, लर्निंग चीज़ें है, ठीक है ना। आप इसे सीख सकते हो, अपने लाइफ में भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आई जरा मुझे बता दीजिए। क्लास को बस कुछ ही देर में ख़त्म करने वाले हैं। क्या कह रहे हो सर, पढ़ाएं? अच्छा प्रांसी, हाँ रजाई में क्लास ले लें, ठीक है, ठंडा है। चलिए आज ही हो जाएगा, तीन ही पॉइंट्स आज कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है ना, डोंट वरी। अब देखिए क्या होता है, लेकिन कह रही है कि अब देखिए उसे पता है, उसके पिताजी को बता रही कि नहीं ये आपके बर्थडे के लिए था, आपके बर्थडे के गिफ्ट के लिए था। अब देखिए अब ऐसा क्या मतलब, उसे समझना चाहिए, उसके पेरेंट्स को भी समझना चाहिए, उसके फादर को भी कि नहीं हाँ ये मेरे लिए ही कर रही तो गलती हो गई, लेकिन इंपॉर्टेंट कागज़ है, ठीक है ना। अब उसको भी समझना चाहिए कि मुझे ऐसा नहीं छूना चाहिए। यहाँ पे दोनों के अंडरस्टैंडिंग बेटर होनी चाहिए। अब देखिए अभी तक उसकी फियर है, अभी तक फियर चल रहा है, ठीक है ना। अब देखिएगा ये फियर कब अंडरस्टैंडिंग में चेंज होगी, ठीक है ना, ये देखना आपको इसी चैप्टर में। देखते हैं आगे थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। आठवां पॉइंट क्या कहता है, hours later when grandmother had wrapped her in a shawl and rocked her in the rocking chair, the child clung to her soft body. What did God make father for? अब ध्यान सुनिएगा, अब वो जानते हो ना बच्चे जब रोते सिसकते बुसकते हैं तो उसकी सबकी दादी माँ कहती है आओ बच्चे हो ऐसे हो ऐसे हो, ठीक है ना। अब दादी माँ के पास गई, दादी माँ उसे लाड़ प्यार की, ठीक है ना, बच्चे हो छोटे हो, ठीक है ना। अब डांटे, अब देखिए अपने पिताजी को हो सकता है डांटे भी, लेकिन हाँ इस तरह प्यार के सेंस में डांटती है ना। अब देखिए बोलती होगी डांटो डांटो इस प्रकार से। What did God make father, अब ध्यान सुनिए, वो बोल रही फादर को ही क्यों बनाया, ठीक है ना। यहाँ पास कौन बोला, केजिया बोल रही है, मतलब फादर से अपने इरिटेट हो गई, इस प्रकार से समझ में आया। समझिएगा आगे क्या कहता है। She sobbed, here's a clean hanky darling, blow your nose, go to sleep, pet you. अब देखिए कई बार रोते रहते हैं रोते रहते हैं तो क्या होता है ना, नोज वोज सब <laughs> यहाँ से बहता, आंखें में आंसू आता है, कुछ पता ही नहीं चलता कौन किस में मिक्स हो गया। ओके, तो उसके भी ऐसे ही हो रहे होंगे। और उसके बाद क्या हुआ, ध्यान सुनिएगा। अब उसकी मदर बोलती है जाइए अपना पोछिए ओछिए और शांत हो जाइए, बाकी मैं देखती हूँ, ठीक है ना। वो कौन कह रहा होगा, इसकी ग्रैंड मदर।
यहाँ लिखा हुआ ना, देखिए, you will forget all about it in the morning, और इसे तुम सुबह में सब भूल जाओगी, उसको पता था, ठीक है ना, उसके ग्रैंड मदर का, ऐसा उसे विश्वास दिला रही है, ठीक है ना। अब देखिए, I try to explain to father but he was too upset to listen tonight. लेकिन आप कई बार क्या होता है ना, आपकी गलती होती है, आपको कोई शांत करा रहा होता है तो आप और रोए जाते हो, रोए जाते हो, उसके बाद क्या कहते हो, मैं अपने फादर को समझा रहा था, फिर किसी को समझा रहा था, लेकिन फिर भी कि मेरी गलती नहीं थी, लेकिन फिर भी उन्होंने ऐसा किया। इस प्रकार से आगे देखिएगा, सर उठ जाते हो कैसे रुद्राक्षी, क्या रे इतने जल्दी में, ठंडी में, ठंडी भी क्या है, ठंडी ठंडी है क्या पता नहीं। आगे देखते हैं थोड़ा सा। But the child never forget. Next time she saw him she quickly put both hands behind her back and red colour flew into her cheeks. अब देखिए, जब भी अपने पिताजी को अब देखती है ना, लिखा हुआ ना, अब वो घटना वो कभी भूलती नहीं है। अब एक बार मार पड़ती है आपको तो कभी भूला नहीं जाता, उसको भी नहीं भूला। अब क्या करें, next time she saw him quickly, जब भी उसे देखती है ना, अपने फादर को देखने के बाद क्या होता है, उसके जो फेस है रेड कलर हो जाते हैं, और क्या हो जाते हैं, उसके चिक्स की बात कर रहे हैं। अब दोनों हैंड को क्या करते हैं, पीछे से लटका लेते हैं, ऐसे डरते हुए, डरते हुए सेंस पता चल जाता है कि बच्ची डर रही है, ठीक है ना, कुछ इस प्रकार से। आगे देखते हैं थोड़ा सा स्टोरी में क्या है। ये नाइन पॉइंट क्या है, ध्यान से देखिएगा, नौवां पॉइंट आपको समझ में आएगा। The McDonald's lived next door. McDonald's कौन है, नेक्स्ट डोर मतलब क्या होता है, पड़ोसी में रह रहा है, ठीक है ना। मैकडोनाल्ड वो नहीं है पिज्जा बर्गर वाला, ठीक है ना, ये नाम है, ओके, ये नेम है, विदेशी नेम है तो ऐसे ही नाम रहता है, पिज्जा बर्गर, टॉमी, इसी प्रकार के। They had five children. Looking through a gap in the fence, the little girl saw them pay, playing tag in the evening. The father with the baby Mao on his shoulder, two little girls hanging on the his coat pockets, ran round and round the flower beds, shaking with laughter. Once he saw the boys turn the house, house on him and he tried to catch them laughing all the time. अब ध्यान सुनिएगा अगला क्या कहते हैं, अगला ध्यान सुनिएगा। जो बगल में उसके नेक्स्ट डोर में कौन रहता है, मैकडोनाल्ड्स रहता है। मैकडोनाल्ड्स क्या है ना, अगल बगल की बात है। अब कुछ भी होता है ना, हम लोग क्या करते हैं, पड़ोसी को देखती है। उसी प्रकार लिटिल गर्ल भी अपने पड़ोसी को देखती है, वो वाले पिताजी अच्छा, मतलब वो वाले पिताजी नहीं है, पड़ोसी है, ठीक है ना। पड़ोसी की बात करें, नाम क्या है, मैकडोनाल्ड। वो देखते हैं अपने बच्चों के साथ कितना खुश रहते हैं, ठीक है ना। उसके एक कंधे पे है, दो चार लोग अगल बगल से नाच गा रहे हैं, ठीक है ना, वो सबको खेल रहे हैं, हंसते हुए पकड़ रहे हैं। लेकिन आपको यहाँ सीख लेने वाली ये बात है कि सबके सिचुएशन अलग-अलग होते हैं। वो खाली होंगे तो जाहिर सी बात ये कर रहे होंगे, ये उसको समझना चाहिए था लिटिल गर्ल को। और ध्यान सुनिएगा, उसके फादर को भी समझना चाहिए था कि मुझे भी ऐसा वक्त निकालना है, ठीक है ना, कि हम अपने बच्चों के साथ खेल सकें। आप लोग भी खेलो होगे कभी तो ज़रा मुझे बता दीजिए।
आपको, आप भी खेले हो तो ज़रा बताइए अपने फादर के साथ या मदर के साथ कुछ ना कुछ खेल खेले होगे। भाई मैं तो खेला हूँ, ज़बरदस्त खेला हूँ, उल्टा सीधा काम करके। अच्छा रुद्राक्षी आप क्या कह रहे हो? हाँ सर, खेलते खेलते थे बचपन में खेलते थे, ठीक है अभी भी खेल लेना एक आध बार। आप क्या, आप क्या खेलोगे, है ना, अभी बड़े हो गए हो, बचपन ही तो है, नाइन टेंथ कहाँ ज़्यादा है अभी। अब ध्यान सुनिएगा, आगे देखते हैं आगे कहाँ तक पहुँचा था। अब वो ये सब पूरा कहानी पड़ोसी की बताती है। आगे then it was she decided there was a different sorts of father. तब उसे लगता है कि नहीं अलग अलग फादर हैं, ठीक है ना, एक ही हमें जैसे उसके पिताजी हैं लिटिल गर्ल के, उसी प्रकार नहीं, हर अलग सॉर्ट मीन्स क्या होता है, काइंड्स होते हैं, ठीक है ना, अलग अलग पिता होते हैं, सबके एक एक तरीके से नहीं होते, एक जैसा नहीं होते, ओके ना। आगे देखते हैं, suddenly one day mother became ill and she and grandmother went to hospital. अब लेकिन एक दिन अचानक क्या होता है ना, उसकी मदर, लिटिल गर्ल के मदर और ग्रैंड मदर दोनों कहाँ जाती है, हॉस्पिटल जाती है। हॉस्पिटल जाने के बाद क्या होता है, the little girl was left alone in the house with Alice. अब ध्यान सुनिएगा, अब क्या होता है ना, अब दोनों लोग चले जाते हैं हॉस्पिटल, इसके बाद क्या होता है, वो अकेली रह जाती है लिटिल गर्ल घर में, शायद एलिस उसकी सर्वेंट है। आगे देखते हैं, द कुक, हाँ ठीक है ना, जो भोजन पकाने वाले होते हैं, एलिस के साथ रहती है घर में अकेला। That was all right in the day nine, और ये सही था, उसका दिन में रहना सही था, लेकिन क्या होता है आगे देखिएगा, रात का कैसे बिताएँगे समय। ऐसा होता भी जनरली, हम लोग दिन में तो अपने आप को सेफ फील किया करते हैं, लेकिन रात में पेरेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, है ना। ठीक है रुद्राक्षी, आप सही कह रहे हो, कोई बाद में साथ में नहीं रहता। आप उनके साथ हमेशा टच में रहिए जो आपको हमेशा अच्छा देखना चाहते हो, ठीक है ना, नेक्स्ट लेवल पे देखना चाहते हैं। प्रांशी आप क्या करो, हाँ ठीक है, अच्छा पहले ही बोले थे, देखते हैं आगे। ये देखिए खेल रहे हैं बच्चे, पड़ोसी को देख के क्या देख रहे हैं यार, देखो पड़ोसी को, ठीक है ना, ये खेल रहे हैं सबके सब, ये चार, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक कंधे पे है, ये मस्ती कर रहे हैं, है ना। ये देखो ये कुछ इस प्रकार से बॉर्डर लगा हुआ है, फेंस बोलते हैं इसे, ठीक है ना। ये देख लीजिए, ये कौन है, लिटिल गर्ल है हमारी, ठीक है, छोटी सी, यहाँ से झाँक रही है, ये देखो सबको, सबको देख रही है, इसको भी देख रही है, इसको भी देख रही है, ये ऊपर वाले को भी देख रही है, सबको देख रही है। समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं, हम कहानी में थोड़ी सी आगे बढ़ते हैं, ओके।
चलिए आगे देखते हैं। But while Alice was putting her to bed she grew suddenly afraid. अब ध्यान से देखिएगा, रात का समय आता है, अब उसे डर लगने लगता है, ठीक है ना। अब डर के कारण क्या करती है, ध्यान सुनिए। What I will do if I have a nightmare. अब पूछती है कि मैं क्या करूँगी। अब देखिए जाहिर सी बात है, नाइटमेयर मतलब क्या होता है, बैड ड्रीम। बैड ड्रीम को क्या बोलते हैं, नाइटमेयर, जो बुरे सपने आते हैं। मैं क्या करूँगी जब मुझे बुरे सपने आएंगे। हो सकता है उसे बुरे सपने आते हों, उसकी मदर क्या करती हूँ, उसे अपने पास बैठाते या फिर सुला देती हूँ, ठीक है ना। ऐसा होता भी है बच्चों के साथ। अब ध्यान सुनिएगा, she asks I I often have a nightmares and then granny takes me into her bed, I can't say in the dark, it all gets whispery. अब ध्यान सुनिएगा, उसे रात में बुरे बुरे सपने आते हैं हमेशा, ठीक है ना। इस वजह से क्या करते हो, बिना अपने मदर के सो नहीं पाते। इस प्रकार से वो बातें कह रही है। अब बातें कहने के बाद क्या करे, ध्यान से देखिएगा, अच्छे से पढ़ा पढ़ना जरूरी है, हायर सिटीज़ के स्कूल में नहीं। हाँ रुद्राक्षी, आप सही कह रहे हो, हायर सिटीज़ से कोई लेना देना नहीं। आप आज भी देखोगे, आ, आज भी देखोगे ना, कई बच्चे गांव के ऐसे निकलेंगे या फिर ऐसे लोग रहते हैं ना जो हायर सिटीज़ से बिलोंग नहीं करते, बट फिर भी वो बहुत स्मार्ट होते हैं। और हायर सिटीज़ के जो बच्चे होते हैं उनके उनके थोड़ी सी बराबर भी फैसिलिटी नहीं होती, जिनके पास नहीं होती, और उनके पास ढेर सारी फैसिलिटी होती हैं, ठीक है ना, तब भी वो अच्छा नहीं कर पाते लाइफ में, क्योंकि है ही नहीं एबिलिटी। वो ऐसो आराम की ज़िंदगी जीना चाहते हैं, कंफर्टेबल पोजीशन चाहते हैं। आप लोग के पास जब कुछ नहीं है ना, तो ये मत बोला करिए नहीं है, है आपके पास सब कुछ है। ओके प्रियांशी, आप क्या कह रहे हो? बस पढ़ने आना चाहिए। हाँ बात सही है आपका, पढ़ने आना चाहिए। आपको ध्यान देखिए, उनसे जेलस नहीं फील करना है। आपके शब्दों से लग रहा है आप उनसे जेलस फील कर रहे हो, जेलस नहीं फील करना है, आने दो जो हो रहा है आने दो। हाई सिटीज़ में पढ़ें, अमेरिका चले जाए, आप तालाब के बगल में बैठ के पढ़िए, लेकिन हाँ ऐसा पढ़िए ना जब आपके सामने आए ना तो लगे हाँ यार इसको वहाँ होना चाहिए, मुझे तालाब के बगल में होना चाहिए था, या फिर कहीं और बैठ के मुझे होना चाहिए था, ठीक है ना। वो उस लायक की नहीं। जब आप कंपटीशन एग्जाम में बैठो ना, लगना चाहिए आज मैंने अभी तक क्या पढ़ा, उनको फील होना चाहिए कि मैंने केवल अपनी फैसिलिटी का फ़ायदा उठाया, कंफर्ट जोन में रहा अभी तक, ठीक है ना। ऐसा जेलस फील करने वाली कोई बात नहीं। इससे देखिए अभी आप छोटे हो, ठीक है ना, छोटे हो तो समझ में नहीं आएगा कि कैसे जेलस फील होता है। वो लगता है कि हमें जेलस फील नहीं हो रहा है, बट कभी ना कभी ऐसा होता है, मन ही मन में हल्का सा जेलस होता है, ठीक है ना। वो जेलस अपने अंदर नहीं रखना है, बिल्कुल एकदम क्लियर। कोई आप भी उन्हीं की तरह हो, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा भारत का संविधान सबको इक्वली समझता है, याद रखिएगा।
कोई ना बड़ा ना कोई ना छोटा। और हमारा संविधान इतनी अच्छी बनी हुई है, ठीक है ना, सबको इक्वल राइट देता है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी देता है, ठीक है ना, बराबर। आप अगर काबिल हो तो उतने ही सैलरी मिलेंगे जितना उस व्यक्ति को मिल रहे हैं, चाहे कोई भी हो, डजेंट मैटर, आपके पास कुछ है या नहीं है। आप कभी संविधान को उठा के पढ़िएगा। अंशुमान सर सोचते हैं कि दस में इलाहाबाद प्रयागराज में क्लास करूँ, सही है कि नहीं? प्रयागराज में देखिए भाई ठीक तो रहेगा, बात तो सही है, अगर आपके पास पैसे हैं, आप कर सकते हो एफर्ट तो करिए, बट मैं एक बात आपको बता दूँ, पढ़ाई आप वहाँ से भी कर सकते हो यार अच्छे से, यहाँ आके, यहाँ आके आपको सीख मिलेगी। अगर आप अकेले में रहोगे ना, रूम लेके या फिर हॉस्टल में, तो आपको बहुत कुछ सीख मिलेगी, बस इतना पता है मुझे, अकेले में बहुत कुछ सीख मिलता है यार, कैसे क्या मैनेज करना है, ठीक है ना। मैं रहता हूँ इस वजह से मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना, रह चुका हूँ, ठीक है, इस, इसलिए बता रहा हूँ आपको। आप भी काम करिए ना, आपको कुछ सीखना हो नया तब आप आइए, नहीं तो हाँ अगर आप वही काम करना चाहते हो, पढ़ना ही केवल चाहते हो, मतलब और कोई काम तो है ही नहीं हम लोग के पास, कोई गोल ही नहीं, पढ़ना ही तो है, लेकिन उसके साथ भी कई चीज़ें सीखना है, ठीक है ना, दोनों को ध्यान में रखना है। आप बात समझ पा रहे हो? अरे भाई फीस उस मुझसे ना पूछिए, फीस उस बहुत लूटते हैं कई बार तो, अगर आप बहुत महँगे महँगे फीस लेते हैं यार, मैं यहाँ तक कि जानता हूँ, मेरे आसपास जो स्कूल्स हैं कॉलेजेस हैं, एडमिशन के फीस छब्बीस छब्बीस पचास पचास हज़ार ले लेते हैं यार। स्कूल की फ़ीस तो पाँच पाँच हज़ार है आई थिंक, और बाकी नॉर्मल स्कूल भी है अगल बगल, ऐसी बात नहीं, जहाँ पास बारह सौ चौदह सौ या फिर अठारह सौ दो हज़ार में काम चल जाते हैं, लेकिन C B S E board आमतौर पे दो हज़ार से कम नहीं रखते हैं, ठीक है ना, मंथली की बात कर रहा हूँ, सब लूटते हैं, ठीक है ना, कोई बात नहीं, स्टडी हर जगह अच्छी हो जाती है बेटर। फिलहाल हम लोग का गोल क्या है, इसको ख़त्म करना, ठीक है ना, पाँच मिनट बचे हुए हैं, आपको ये ख़त्म करना है, थोड़ा ख़त्म कर लें। अब देखिएगा उसे सपना आते हैं तो क्या होता है, you just go to sleep child said Alice pulling off her socks and don't you scream and wake your poor pa. अब ध्यान सुनिएगा, अब जो एलिस होती है, एलिस क्या बोलती है, उसका सॉक्स निकालते निकालते बोलती है क्या है कि आप मत बताइए, हाँ कि देखिएगा क्या बोलती है, डोंट यू स्क्रीम, ध्यान से सुनिए, आप चिल्लाइए मत, मतलब कि आप बड़बड़ाओ मत कि तुम्हें नाइट मेयर आएगा, नहीं तो बगल में आपके पिताजी सो रहे हैं ना, वो उठ जाएँगे। यहाँ क्या लिखा हुआ, योर पुअर पा, उठ जाएँगे, ठीक है ना, ध्यान सुनिएगा, आगे देखते हैं थोड़ा सा। ये रहा कुछ पॉइंट्स, इसके बाद चैप्टर को एंड करते हैं। यहाँ तक बातें क्लियर हैं तो मुझे ज़रा बता दीजिए, तब तक मैं आगे बताता हूँ। But the same old old night came the butcher with a knife and rope who came nearer and nearer, smiling that dreadful smile while she could not move, could only stand still, crying out, Grandma, Grandma. She woke shivering to see father beside her bed, a candle in, in his hand. What's the matter? He said. अब ध्यान सुनिएगा, अब ध्यान सुनिएगा क्या होता है ना, इसकी बात कर रहे हैं कौन सा, और जो लिटिल गर्ल है ना, लिटिल गर्ल को सपना आता है कि उस एक बूचर आ रहा है। बूचर मतलब जो एनिमल को किल करता है, ठीक है ना, नाइफ से, हल्का आप जानते हो ना बूचर टाइप का, वो कसाई टाइप का, इस प्रकार से, ठीक है ना। उसको वो सपने में आता है कि वो चक्कू लेके दौड़ा रहा है, ठीक है ना। और दौड़ाने के बाद क्या होता है, could only stand still crying out. अब देखिए अब क्या करती है, चिल्ला रही है, एक जगह खड़ी है, पीछे से भागते हुए आ रहा है बूचर, अब वो भाग भी नहीं पा रही डर के कारण, इस प्रकार से उसे कुछ सपना आ रहा है और चिल्लाती क्या ग्रैंड माँ ग्रैंड माँ, तो उसे कोई बचाने वाला होता है कि नहीं, सपने में आ रहा है उसे, ठीक है ना। She woke shivering to see father besides her bed, और वो जगती है, उसके जो पिताजी है बगल में सो रहे होते, ठीक है ना। अब देखिए she woke shivering to see मतलब थोड़ा कांपते हुए। अब देखिए क्या होता है, व्हाट्स मैटर ही सेड। अब उसके पिताजी क्या बोलते हैं, क्या क्या बात है, पूछेंगे जाहिर सी बात है। अब देखिए टेंशन आपको यहाँ पता चलेगी, उसका जो डर था अपने पिताजी का ना, तो कैसे अब डर अंडरस्टैंडिंग में चल चेंज हो रहा है, ठीक है ना, फियर अंडरस्टैंडिंग में चेंज हो रहा है। यही आपका पहला टॉपिक था। बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले चैप्टर को हम यही समझे थे कि कैसे उसकी फियर अंडरस्टैंडिंग में बदल जाती है, यही आपको चैप्टर सिखा रहा है। ये देखिए कई बार होता है ना मैच्योर होने के बाद पता चलता है। आगे देखते हैं थोड़ा सा। Oh a butcher a knife I want granny, he blew out the candle. अब देखिए क्या करते हैं उनके पिताजी, कैंडल को जलाते हैं। Bend down and caught up the child in his arm, carrying her along the passage to the big bedroom. A newspaper was on the bed. He put away the paper, then carefully tucked up the child. He lay down beside her, half asleep still. अब देखिएगा क्या होता है, उसके पिताजी कैंडल को जलाते हैं, ठीक है ना, और उसको अपने पास क्या करते हैं, उसको अपने पास जाहिर सी बात है सुलाएंगे, बहुत डर रही बच्ची प्यारी सी है ना, उसे थोड़ा सा लाड़ प्यार करेंगे, आओ बच्ची सो जाओ, इस प्रकार से कुछ किए। उसके बाद ध्यान सुनिए, हाफ स्लीप स्टिल, जैसे ही आधा ही सोए थे उसके बाद क्या हुआ, the butcher smile all about her it steam, और अचानक उसे क्या दिखने लगा, फिर से दिखा कि वो बूचर फिर से हंस रहा, हंसते हुए आ रहा दौड़ के, ठीक है ना, वो फिर से दिखता है। हिज आर्म हेल्ड, अब आगे देखिएगा, he crept close to him, और उसके पास आता ही जा रहा है butcher. Snuggled her head under his arm, held tightly to his shirt, then the dark did not matter. She lay still. Here, rub your feet against my legs and get them warm, said father. अब उसके फादर क्या कहते हैं ना, जब इस प्रकार के उसे और आने लगते हैं ख्याल मन में, तो बोलते हैं जो अपना फीट है उसके अपने फादर के फीट में क्या उन, मतलब कि ध्यान समझिएगा, जो लिटिल गर्ल है और उसके फादर हैं, दोनों को, दोनों के पैर रब करते हैं। ऐसा कौन कहता है, उसके फादर कहते हैं, रब करो और मेरे पास आ जाओ, बस ये कहते हैं। उसके बाद ध्यान सुनिए क्या होता है स्टोरी में, आगे ध्यान से देखिए।
ये आखिरी पॉइंट है, आप राइटर का नाम देख सकते हो, ये है, ठीक है ना। Tired out he slept before the little girl a funny feeling came over her, poor father. अब ध्यान सुनिएगा, अब लिटिल गर्ल को एक फनी सा मोमेंट उसे याद आता है, क्या आता है ध्यान से देखिएगा। Big after all and with no one to look after him, he was a harder than grandmother but it was a nice hardness. अब ध्यान सुनिएगा, अब वो पास में जब सोते हैं ना, वो बच्ची सोती है, तो अब देखिए ग्रैंड मदर की बात कर रही है, क्या बात कर रही है, जो ग्रैंड मदर की स्किन है जाहिर सी बात है थोड़ी सी बूढ़ी बूढ़ी हो गई, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा एज हो गया है, तो उनके स्किन थोड़ा सा सॉफ्ट लग रहा था, लेकिन उसके पिताजी का क्या लग रहा था, हार्ड, ठीक है ना, हल्का सा मजाक वे में यहाँ पे बोल रही है वो। अब देखिए आगे क्या होता है, but it was a nice hardness, लेकिन यह बहुत, ये हार्डनेस बहुत ठीक है। अब देखिए यहाँ पास आपको एक सीख देना चाहता है, कई लोग आपके प्रति क्या होते हैं, थोड़ा हार्ड होते हैं, लेकिन आपके लिए अच्छा सोच रहे होते हैं, है ना, ये भी अच्छा लर्निंग है, आप सीख सकते हो। And every day he had to work and was too tired to be a Mister McDonald. She had torn up all his beautiful writing. She stirred suddenly and sighed. What's the matter? Asked her father. Another dream. अब देखिए इस तरह सब कुछ सोच सोच रही होती है, ठीक है ना, हंसते हुए, ठीक है ना, हल्का हल्का स्माइल भी कर रही है। अब देखिए उसके बाद फादर पूछते अब क्या हुआ, तुम्हें फिर से कोई सपना आया क्या? अब क्या कहती, oh said the little girl, my head's on your heart, जो मेरा हेड है ना, अब देखिए उसके हार्ट के पास ले आते करीब। I can hear it going, what a big heart you have got father dear. अब ध्यान से सुनिएगा, वो कहती है कि आपके पास दिल बहुत है। अब देखिए यहाँ पे उसकी अंडरस्टैंडिंग चेंज कैसे हो गई, अभी तक तो उसे डर लग रहा था, लेकिन अब दोनों करीब हैं। सोचिए लिटिल गर्ल, आपको भी कैसा अभी, आपको भी ऐसा कभी हुआ है, ज़रा मुझे बताइए तो। यहाँ पर चैप्टर एंड होता है, कहानी ख़त्म, आगे कुछ नहीं है। बता दीजिए यहाँ तक बातें आपको समझ में आई, ज़रा मुझे बता दीजिए। हिंदी मीडियम के बता दीजिए भाई। यस सर समझ गए, ठीक है। यस अमन, क्या नाम है, अनुज बिंद, बात समझ में आई आपको सब कुछ अच्छे से, अच्छे समझ में आई? रुद्राक्षी टेंथ में, टेंथ में चेंज करोगे दिक्कत क्यों नहीं होगा, होगा, मत चेंज करिए टेंथ में, अलेवेंथ में कर लीजिएगा, अभी टेंथ में मत करिए रुद्राक्षी आप। हाँ अलेवेंथ में सही कह रहे हो। अभी आप कहाँ पढ़ रहे हो?
मेरे साथ के कई लोग भी गए थे, उनको बहुत दिक्कत हुई, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए, अच्छा हाँ हाँ बताए थे गाजीपुर, ठीक है, डोंट अमन, ठीक है। चलिए आप कल फिर आइएगा, ठीक है ना, कल नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। Okay, bye bye.